नमस्कार साथियों, मैं धीरज यादव आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। बात करेंगे हम लोग यहाँ पर टारगेट CG S I और आज ये रीजनिंग का आपका लेक्चर नंबर फाइव होने वाला है। तो बात करें अगर हम क्या कुछ खास रहने वाला आज के सेशन में, तो आज हम लोग यहाँ पर वेरियस एग्जाम्स में पूछे गए कैलेंडर पर बेस्ड क्वेश्चन की चर्चा करेंगे। साथ ही साथ कैलेंडर से रिलेटेड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को भी हम लोग यहाँ पर सीखने वाले हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हम लोग काउंटिंग ऑफ फिगर्स पर बेस्ड क्वेश्चंस, साथ ही साथ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की चर्चा करेंगे। और अगर हम बात करें इन दोनों ही टॉपिक्स की तो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको हर एक सेशन में बताया है कि आपको एक एक नंबर कितने हजारों बच्चों से आगे या वही एक नंबर आपको कितने हजारों बच्चों से पीछे लेकर के जा सकता है। तो टॉपिक कोई भी हो, विषय कोई भी हो, अपने आप में सबकी क्या है इंपॉर्टेंस है, सबकी अपनी क्या है वैल्यू है, किसी को हम इग्नोर नहीं कर सकते। यहाँ पर हर एक चीज़ को हमें कवर अप करते हुए चलना है, क्योंकि हमें यहाँ पर मंजिल पानी, हमें यहाँ पर सफल होना है, हमें यहाँ पर सिलेक्शन लेना है, हमें क्या बनना है, ऐसा ही बनना है। क्लियर? तो टारगेट आपका क्या होना चाहिए कि ये आपका फर्स्ट एंड लास्ट चांस है और आपको यहाँ पर जी जान से मेहनत कर देनी है और आपके जो बचे हुए समय उसको पूर्ण रूप से क्या करना है, समर्पित कर देना है CG S I अपने जीवन के गोल के लिए, अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सेशन की अगर मैं बात करूं, चलिए बात करते हैं यहाँ पे सीधे हम लोग प्रश्नों की। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा है एसएससी जीडी 2021। क्लियर? बात करें अगर हम यहाँ पर, प्रश्न आपका कैलेंडर पर बेस्ड है और मैंने कहा कैलेंडर पर बेस्ड हम लोग क्वेश्चंस के साथ साथ कॉन्सेप्ट को भी सीखते चलेंगे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर प्रश्न की, जब हम कैलेंडर की चर्चा करेंगे तो जैसा कि आपको पता है कि प्रीलिम्स के लिए हमारे पास समय कम है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बेसिकली कोड का इस्तेमाल करेंगे और कोड के माध्यम से हम लोग यहाँ पर क्वेश्चंस को सॉल्व करते चलेंगे। तो कोड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हम बारह महीनों के क्या लिखेंगे, कोड लिखेंगे। ये हो जाएगा आपका जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त के बाद अगर हम बात करें तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। क्लियर? ये जो मैं कोड्स लिख रहा हूं ये आपके ऑर्डिनरी ईयर के लिए होंगे और जब हम बात करेंगे लीप ईयर की तो यहाँ पर फरवरी के बाद वाले जो जितने भी आपको कोड्स दिखाई देंगे उनमें हमको केवल क्या कर देना है, एक ऐड कर देना है। जनवरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम जीरो लेंगे, फरवरी की अगर हम बात करें तो तीन, मार्च की अगर हम बात करें तो तीन, अप्रैल की हम बात करें तो छः हो जाएगा, मई की हम बात करें तो एक हो जाएगा, जून की हम बात करें तो चार हो जाएगा, जुलाई की हम बात करें तो छः हो जाएगा। अगस्त की हम बात करें तो यहाँ पर कोड हो जाएगा आपका दो। सितंबर की हम बात करें तो कोड हो जाएगा पाँच, अक्टूबर की हम बात करें तो कोड हो जाएगा जीरो, नवंबर की हम बात करें तो कोड हो जाएगा आपका तीन और दिसंबर की हम बात करें तो कोड हो जाएगा पाँच। ये आपके मंथ्स के कोड हैं। इसको हम लोग निकालते कैसे हैं, इसको हम निकाल कैसे सकते हैं, इसको हमें रटने की जरूरत नहीं है। निकालते कैसे हैं तो समझ लीजिए, जनवरी में दिन होते हैं कितने, इकतीस, और इकतीस दिनों को जब हम क्या करेंगे, सात से विभाजित करेंगे तो हमें रिमाइंडर कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। और यही थ्री एप्लीकेबल कहाँ होगा आपका, फरवरी के लिए। फिर फरवरी की हम बात करें, जब हम ऑर्डिनरी ईयर की चर्चा करें तो फरवरी में दिन होते हैं यहाँ पर अट्ठाईस, और अट्ठाईस को जब हम क्या करेंगे, सात से विभाजित करेंगे तो रिमाइंडर मिलेगा हमें जीरो, यानी कि अगेन आपका मार्च का कोड भी तीन ही बना रहने वाला है। यानी कि अगर हम बात करें जनवरी का कोड फरवरी पे, जनवरी का जो आपका यहाँ पर नंबर ऑफ ऑड डेज आ रहे हैं वो फरवरी का कोड कंसीडर करेंगे। जनवरी और फरवरी का मिलाकर के जो नंबर ऑफ ऑड डेज है वो मार्च का कोड बन जाएगा। जनवरी, फरवरी और मार्च के जो नंबर ऑफ ऑड डेज है वो मिलाकर के अप्रैल का कोड बन जाएगा। इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर कोड की चर्चा कर रहे हैं। क्लियर? अब क्यों मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ और ये कोड आपके कहाँ कहाँ पे हेल्प करने वाले हैं, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। तो कोड्स की अगर मैं बात करूं तो जिन महीनों के कोड्स आपको सेम देखने को मिल रहे हैं उन महीनों का कैलेंडर भी क्या होगा, इक्वल होगा। यानी कि जब आपसे रिपीटिशन ऑफ मंथ्स पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जब आपसे पूछ लिया जाएगा कि वर्ष में किन दो महीनों का कैलेंडर क्या है, समान है, तो यहाँ पे आप इन कोड्स की सहायता से बता सकते हैं। जैसे कि फरवरी और मार्च का कैलेंडर समान होगा, जनवरी और अक्टूबर का कैलेंडर समान होगा, सितंबर और दिसंबर का कैलेंडर समान होगा। ठीक है, इसी प्रकार अप्रैल और जुलाई का कैलेंडर क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। जब हम बात करेंगे किसकी, ऑर्डिनरी ईयर की, साधारण वर्ष की। क्लियर? और लीप ईयर की हम बात करेंगे तो फरवरी के बाद से हमें क्या कर देना, सब में प्लस वन कर देना है। यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा। क्लियर? जब हम बात करेंगे किसकी, लीप ईयर की। ये हो गई बात मंथ्स के कोड की। डेज के कोड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जीरो से आप स्टार्ट कर सकते हैं। जीरो मतलब संडे, वन मतलब मंडे, टू मतलब ट्यूसडे, थ्री मतलब वेंसडे, फोर मतलब थर्सडे, फाइव मतलब फ्राइडे और सिक्स मतलब सैटरडे। अगेन जीरो मतलब संडे ही हो जाएगा आपका डेज के लिए कोड। इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पर सेंचुरी, जब मैं सेंचुरी की बात करता हूं तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे सौ वर्षों की तो सौ वर्षों के लिए कोड हो जाएगा पाँच, दो सौ वर्षों की जब हम बात करेंगे तो दो सौ वर्षों का कोड हो जाएगा यहाँ पर तीन, तीन सौ वर्षों की जब हम बात करेंगे तो तीन सौ वर्षों का कोड हो जाएगा एक, और चार सौ वर्षों की हम बात करेंगे तो चार सौ वर्षों का कोड हो जाएगा जीरो। और इसके बाद कैलेंडर आपका फिर से क्या हो जाएगा, रिपीट हो जाएगा। और इसी से यहाँ पे आप क्या निकाल सकते हैं, last day of any century निकाल सकते हैं, यानी किसी भी शताब्दी का अंतिम दिन कौन सा हो सकता है। तो ये जैसे कि मैंने आपको डेज के लिए यहाँ पर कोड बताया कि Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. उसी प्रकार से यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइव का मतलब क्या हो जाएगा, फ्राइडे, यानी किसी भी शताब्दी वर्ष का अंतिम दिन कौन सा हो सकता है, तो फ्राइडे हो सकता है, वेंसडे हो सकता है, मंडे हो सकता है और संडे हो सकता है। क्लियर? तो ये भी बात यहाँ से आपको क्लियर होती हुई दिखाई दे रही है। बाकी की अगर हम बात करें जो नंबर ऑफ ईयर्स हैं उसकी भी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो बेसिकली ये कुछ बातें हैं जो कि आपको यहाँ पर ध्यान देना और इन्हीं पर बेस्ड हम क्या करेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन को हम लोग हल करेंगे कैलेंडर के सेशन में जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर? तो ये हो गई कुछ बेसिक बातें। बात करेंगे सीधे प्रश्न की, तो अप्रोच क्या होना चाहिए, कैसे हम लोग यहाँ पर गिवन डेट्स पर डे निकालेंगे या अन्य जो आपके प्रश्न पूछे जाते हैं कैलेंडर से संबंधित उनको हम लोग कैसे आसानी से हल करेंगे, इसकी भी चर्चा हम लोग करेंगे।
पहले यदि मैं प्रश्न की बात करूं यहाँ पर तो बोला if May 27 2007 is Sunday, तो इफ यहाँ पर आपको लिखा गया तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक्चुअल डे निकाल लेना। हमें क्या निकाल लेना है, वास्तविक दिन इस तारीख को कौन सा था। तो वास्तविक दिन हम कैसे निकालेंगे, तो हम देखेंगे यहाँ पर सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई है। सेंचुरी की अगर हम बात करें तो ये 400 के मल्टीपल में है, यानी कि 400 के बाद 800 में भी जीरो मिलेगा, 1200 में भी जीरो मिलेगा रिमाइंडर, 1600 में भी जीरो मिलेगा और सन 2000 में भी हमें रिमाइंडर कितना मिलेगा, 16 मिलेगा। यानी कि जब हम सेंचुरी की बात करते हैं, 20 सेंचुरी कंप्लीट हो गई है, रिमाइंडर कितना हो जाएगा, जीरो। ईयर कितने कंप्लीट हुए हैं, वर्ष कितने कंप्लीट हुए हैं, तो वर्ष कंप्लीट हुए हैं 6। तो जितने वर्ष कंप्लीट हुए हैं, वर्ष कंप्लीट हुए 6, तो इन वर्षों में पड़ने वाले लीप ईयर्स को हमें ले लेना है। तो बताओ 6 वर्षों में कितने लीप ईयर पड़ेंगे, तो आप कहेंगे 6 वर्षों में एक लीप ईयर पड़ेंगे। क्लियर। अब हम बात करेंगे वर्ष 2007 की। वर्ष 2007 की यदि मैं बात करूं तो बताओ मई का कोड क्या है, क्योंकि 2007 क्या है आपका एक ऑर्डिनरी ईयर है, तो मई का कोड है 1 और मई में यहाँ पे तारीख की अगर हम बात करें तो 27। बस इतनी सी प्रक्रिया को आपको फॉलो करना है। क्या करना है, सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई तो सेंचुरी का कोड हो गया, फिर उसके बाद ईयर कितने कंप्लीट हुए तो 6 हो गए, और हमें पता है हर 4 साल में क्या पड़ता है, एक लीप ईयर पड़ता है, तो बताओ 6 वर्षों में कितना लीप ईयर पड़ेगा, एक लीप ईयर पड़ेगा। आगे हम सीधे सीधे मई पे, मई का कोड क्या है 1, तारीख कितनी है 27, खत्म। क्या करना है, 7 से सबको विभाजित कर देना है, 6 और 1 7 कैंसिल, 27 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बचेगा कितना 6, 6 और 1 7 कैंसिल, यानी कि वास्तविक दिन भी आपको क्या देखने को मिलेगा, संडे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रिमाइंडर हमें देखने को मिल रहा है 0। क्लियर। तो वास्तविक दिन यहाँ पर अगर संडे है, इट मीन्स अगर हम 25 मई 2018 का वास्तविक दिन निकालें तो वही क्या हो जाएगा, हमारा उत्तर हो जाएगा। क्लियर। तो 25 मई 2018 के लिए अगर हमें दिन निकालना है तो बताओ सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई है, तो सेंचुरी कंप्लीट हुई है 20, यानी कि 2000 वर्षों का जो रिमाइंडर मिलेगा वो मिल जाएगा हमें 0। कहां से निकाला हमने, यहां से निकाला। ईयर कितने कंप्लीट हुए तो आप कहेंगे ईयर कंप्लीट हो गए 17। अगर मैं पूछूं 17 वर्षों में कितने लीप ईयर पड़ेंगे तो आप कहेंगे यहाँ पर 17 वर्षों में 4 लीप ईयर पड़ेंगे। इसको भी हमने लिख लिया। बात करेंगे मई, मई का कोड क्या है 1, क्यों? क्योंकि ईयर 2018 क्या है आपका एक ऑर्डिनरी ईयर है। और उसके बाद तारीख लिख लेना अपने को कितनी, 25। क्लियर। अब सबको 7 से विभाजित कर दीजिए, इसको 7 से विभाजित करेंगे तो बचेगा कितना 4, इसको 7 से विभाजित करेंगे तो बचेगा कितना 3, और यहाँ पर बचा है आपका 4 और ये हो जाएगा आपका 1। तो 4 और 3 7 हो गया कैंसिल, बचा यहाँ पर कितना 4 और 1 5, 5 का मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या हो जाएगा फ्राइडे, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। तो अभ्यास करेंगे हम लोग आगे के प्रश्नों में और यहाँ पर आप देखेंगे कैसे आप तेजी के साथ में क्वेश्चंस को बना पा रहे हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगले प्रश्न में पूछा जा रहा है 1 जनवरी 2018 को क्या था, मंडे था, देन जनवरी 1 2019 को कौन सा दिन होगा। तो 1 जनवरी 2018 को हम देख लेते हैं कि वास्तविक दिन कौन सा था। तो यहाँ पर भी सेंचुरी आपके देख रहे हैं कितनी कंप्लीट हुई है, 20, यानी कि इसका कोड हो जाएगा 0। ईयर कितने कंप्लीट हुए हैं, 17। 17 वर्षों में पड़ने वाले लीप ईयर्स की संख्या अगर हम पूछे तो आप कहेंगे 4। अब हम मूव कर जाएंगे सीधे सीधे कहां पर, जनवरी पे। जनवरी की अगर हम बात करें तो जनवरी का कोड होता है 0 और यहाँ पर तारीख दी गई है आपको 1। सबको क्या करना है, 7 से विभाजित करना है, तो यहाँ पे बचेगा आपका 3, 4 और 3 7 हो जाएगा कैंसिल, और दिन यहाँ पे आपको मिल जाएगा मंडे, यानी कि वास्तविक दिन यहाँ पर आपको गिवन है। क्लियर। करना क्या है आपको यहाँ पर 2019 का आपको निकाल लेना है वास्तविक दिन 1 जनवरी का, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा एक तरीका, दूसरे तरीके की भी मैं यहाँ पे चर्चा करूंगा। क्लियर, दूसरे तरीके की भी हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर अगर 1 जनवरी 2019 की हम बात करें तो ये हो जाएगा 0 आपका 20 सेंचुरी के लिए। ईयर कितने कंप्लीट हुए हैं, 18। उसके बाद इनमें पढ़ने वाले लीप ईयर्स की संख्या कितनी हो गई, 4। उसके बाद हम बात करेंगे जनवरी का कोड 0 और तारीख है 1। 18 की हम बात करें तो यहाँ पे बचेगा आपका 4, 4 4 8 1 9, 9 को 7 से विभाजित करोगे तो बचेगा 2, यानी कि 2 का मतलब क्या हो जाएगा मंगलवार। आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ट्यूसडे। ये हो गया एक तरीका। दूसरे यदि मैं तरीके की बात करूं जो सबसे आसान तरीका है इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए, वो क्या होने वाला है, तो समझिए जब हम बात करते हैं वर्ष की तो वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है, 365। 365 की यदि मैं बात करूं, इसको यदि हम 7 से विभाजित करते हैं तो ये कितनी टाइम्स कंप्लीटली डिविजिबल होता है, ये होता है आपका 52 टाइम्स। इस 52 टाइम्स का मतलब क्या है कि हफ्ते के सारे दिन, वीक के सारे दिन कितनी बार आते हैं, 52 बार आते हैं। और एक ऐसा दिन होता है जो कि आपको यहाँ पे रिमाइंडर बचता हुआ दिखाई देगा, वो कितनी बार आएगा, वो 53 बार आएगा। और वो दिन कौन सा होगा, तो वो दिन हो जाएगा आपका 1 जनवरी वाला दिन। यानी कि किसी भी साधारण वर्ष का जो प्रथम दिन होगा वही क्या होगा, उस पर्टिकुलर ईयर का लास्ट डे भी होगा। यानी कि इस अगर हम वर्ष की शुरुआत की बात करें, मंडे है, इट मीन्स इसका अंतिम दिन भी क्या हो जाएगा, मंडे ही हो जाएगा। यानी कि 31 दिसंबर को भी आपको क्या देखने को मिलेगा, मंडे देखने को मिलेगा। इट मीन्स कि अगले वर्ष की जब शुरुआत की हम बात करेंगे तो वो किससे हो जाएगी, इसके नेक्स्ट डे यानी कि मंगलवार से हो जाएगी। ये सबसे आसान तरीका था इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को हल करने का। तो दोनों ही तरीके यहाँ पे आपके पास हैं। क्लियर। बात करेंगे हम लोग अगले प्रश्न की। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो पूछा है what is the day on thirty first October two thousand eight। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई है तो आप कहेंगे 20, यानी कि 20 सेंचुरी का अगर हम कोड की बात करें तो कितना हो जाएगा, 0।
यहां लिख लिया हम जीरो। ईयर कितने कंप्लीट हुए हैं, तो आप कहेंगे ईयर कंप्लीट हो गए हैं सात। सात वर्षों में पड़ने वाले लीप ईयर्स की हम बात करें तो कितना पड़ेगा, एक। इसके बाद हम बात करेंगे अक्टूबर के कोड की, तो अक्टूबर का कोड यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है जीरो, लेकिन यहाँ पर जो वर्ष आपको दिया गया है 2008, वो क्या है, एक लीप वर्ष है। और मैंने कहा लीप वर्ष के लिए फरवरी के बाद, फरवरी के बाद वाले प्रत्येक मंथ में हमें क्या कर देना है, प्लस वन कर देना। फरवरी के बाद वाले प्रत्येक मंथ में हमें क्या कर देना, प्लस वन कर देना। तो जीरो से ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यानी कि अक्टूबर के अगर हम कोड की बात करें तो अक्टूबर का कोड हमें देखने को मिलेगा वन। और अक्टूबर में अगर हम यहाँ पे डेट की बात करें तो गिवन हमें कितना, थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट की यानी कि इकतीस की अगर हम बात करें, इसको सात से विभाजित करेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा कितना, तीन। अब यहाँ पर हम 31 अक्टूबर 2008 में कौन सा दिन था आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे, सेवन हो जाएगा कंप्लीटली कैंसिल, यहाँ पर तीन और दो पाँच, पाँच का मतलब हो जाएगा फ्राइडे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं फटाफट से अगले प्रश्न की। विद इन सेकंड चुटकियों में आप यहाँ पे आंसर निकाल पाएंगे। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है फोर्थ मार्च 1997 इज मंडे। तो फटाफट से देख लेते हैं, इफ लिखा हुआ है तो देखते हैं क्या एक्चुअल डे यहाँ पर मंडे हमें देखने को मिला या फिर नहीं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई है, तो सेंचुरी कंप्लीट हुई है 19, और 19 सेंचुरी की अगर हम बात करें यानी कि 1600 के बाद 1700, 1800, 1900, तो तीसरे का कोड आप देख सकते हैं कितना आ रहा है, वन आ रहा है, यानी कि 1900 का कोड हो जाएगा वन। ईयर कितने कंप्लीट हुए, तो ईयर कंप्लीट हो गए आपके 96, और 96 ईयर्स में कितने आपके लीप ईयर पड़ेंगे, तो यहाँ पर आपके लीप ईयर पड़ेंगे 24, 80 तक में 20 और 16 में 4। क्लियर। अब अगर हम बात करें यहाँ पर मार्च की, तो मार्च का कोड अगर हम बात करें तो मार्च का कोड हो जाएगा कितना, तीन, और तारीख की अगर हम बात करें तो चार। क्लियर। अब हमें क्या करना है, सबको सेवन से डिवाइड कर लेना है। सत्तर इसमें से निकल जाएगा तो बचेगा कितना, छब्बीस। छब्बीस की अगर हम बात करें तो रिमाइंडर बचेगा कितना, पांच। चौबीस की हम बात करें तो रिमाइंडर कितना बचेगा, तीन। चार और तीन ये हो जाएगा कंप्लीटली कैंसिल। इसके बाद बचेगा आपका कितना, पांच एक छह और तीन नौ, नौ का मतलब हो जाएगा यहाँ पर दो, यानी कि दिन क्या हो जाएगा मंगलवार, और गिवन है यहाँ पर आपको मंडे। समझिए एक्चुअल डे निकल करके आ रहा है ट्यूसडे, वास्तविक दिन निकल करके आ रहा है हमारा क्या, मंगलवार, और यहाँ पर आपको गिवन है मंडे, यानी कि एक दिन आपको पीछे का दिन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। क्लियर। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, इस गिवन डेट पर भी एक्चुअल डे यानी कि वास्तविक दिन निकाल लेंगे, और वास्तविक दिन निकालने के बाद हम क्या करेंगे, एक दिन पीछे चले जाएंगे, वही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। वास्तविक दिन निकालने की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बताओ सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई है, तो 1900 कंप्लीट हो गई है। 1900 का कोड क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। ईयर कितने कंप्लीट हो गए, तो ईयर कंप्लीट हो गए 97, और 97 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स पड़ेंगे, तो लीप ईयर्स पड़ेंगे यहाँ पर कितने, 24। अब हम बात करेंगे ईयर 1998 की। क्लियर। 1998 की यदि मैं बात करूं तो 1998 में यहाँ पर आपको गिवन है 8 मार्च, तो मार्च का हो गया कोड यहाँ पर 3 और तारीख हो गई 8। सबको क्या कर देना है आपको, 7 से डिवाइड कर देना है। 70 निकाल दोगे बचेगा कितना, 27। 27 का मतलब हो जाएगा 6, 27 का मतलब कितना हो गया 6, ठीक है। इसके बाद अगर हम 24 की बात करें तो 24 का मतलब हो गया कितना, 3। 8 का मतलब हो गया 1, ये 3 लिख लेते हैं और ये वाला 1 लिख लेते हैं। तो 3 3 6 1 7 कैंसिल, 6 और 1 7 कैंसिल, मतलब दिन आया संडे। लेकिन जब यहाँ पर ट्यूसडे आया था तो हमने लिखा था मंडे, इसी प्रकार यहाँ पर संडे आया तो दिन क्या हो जाएगा सैटरडे, यानी कि एक दिन हमें पीछे करके यहाँ पर लिख लेना था। ये हो गया एक तरीका। दूसरे तरीके की यदि मैं बात करूं तो मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को यदि यहाँ पे मैं दिन की बात करूं तो था सोमवार, यानी कि मार्च 4 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे की हम बात करेंगे तो दिन पड़ेगा मंगलवार। और मंगलवार के बाद यहाँ पर 4 तारीख को मंगलवार पड़ जाएगा, 5 को पड़ जाएगा बुधवार, 6 को पड़ जाएगा गुरुवार, 7 को पड़ जाएगा शुक्रवार और 8 को पड़ जाएगा शनिवार। इस प्रकार से भी आप यहाँ पर निकाल सकते थे। यानी किसी ऑर्डिनरी ईयर में किसी पर्टिकुलर डेट पर जो दिन है उसके अगले ईयर में क्या हो जाएगा, एक दिन आगे का दिन आपको देखने को मिलेगा। क्लियर। चलिए लीप ईयर के केस में थोड़ा सा यहाँ पर आपको कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है, इसलिए आप इस तरीके को अगर फॉलो करें तो ये आपका द बेस्ट तरीका है। क्यों? क्योंकि लीप ईयर के केस में आपको देखना पड़ता है कि अट्ठाईस फरवरी, उनतीस फरवरी आपकी बीत चुकी है या फिर नहीं बीती है। क्लियर। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट यदि मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूं, If today is Friday then what day of the week will it be after 98 days? तो अट्ठानवे दिनों के बाद कौन सा दिन होगा? अट्ठानवे की अगर बात करें तो तेरह सते इक्यानवे और यहाँ पर चौदह सते अट्ठानवे, यानी कि अगर हम बात करें ये कंप्लीटली क्या है, डिविजिबल है, यानी कि आपको सेम डे देखने को मिलेगा। क्लियर। आंसर हो जाएगा यहाँ पर फ्राइडे। करना क्या था, सेवन से डिवाइड कर देना था, जितना यहाँ पर आपको प्लस या माइनस में देखने को मिलता उतना आपको क्या कर देना था, ऐड कर देना था। क्लियर। यहाँ पर कंप्लीटली डिविजिबल है, यानी कि आपको सेम डे देखने को मिलेगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो बोल रहा है today Saturday then what day of the week will it be after 57 days. तो फटाफट से आप सभी क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर करेंगे। 57 को यदि हम क्या करते हैं, 7 से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर हमें कितना मिलता है, हमें मिलता है रिमाइंडर एक, यानी कि आपको दिए गए दिन में एक जोड़ देना था। आंसर की यदि मैं बात करूं तो आंसर क्या हो जाएगा, संडे, जिसका आंसर आप विद इन सेकंड चुटकियों में दे सकते थे। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
UP police SI, if sixteenth May 2015 is Friday, what was the day of the week on sixteenth May 2014। यानी कि सेम डेट आपको देखने को मिल रहा है, एक दिन पीछे की बात करी जा रही है और हमें पता है कि ये क्या है, एक साधारण वर्ष है और यानी कि इसमें 16 मई को जो दिन रहा होगा उसी का अगला दिन आपको देखने को मिलेगा इसके अगले वर्ष में, यानी कि पिछले वर्ष की अगर हम बात करें तो दिन मिल जाएगा हमें गुरुवार, दिन मिल जाएगा हमें गुरुवार। ये हो गया आपका एक तरीका, क्लियर। दूसरे यदि मैं तरीके की बात करूं जो हम लोग फॉलो करते आ रहे थे, तो उससे भी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, प्रश्न को सॉल्व करके देखेंगे। तो यदि मैं बात करूं यहाँ पे सेंचुरी के लिए कोड हो जाएगा जीरो, ईयर कंप्लीट कितने हो गए 14, इनमें लीप ईयर्स की हम बात करें तो कितने पड़ेंगे तीन, मई के कोड की बात करें तो एक और दिन हो गए कितने 16। ये हो जाएगा कंप्लीटली डिविजिबल, यहाँ पर रिमाइंडर बचेगा दो, यानी कि ये हो जाएगा तीन दो पाँच एक छः, यानी कि दिन मिल जाएगा हमें क्या, सैटरडे। एक्चुअल डे हमें क्या मिल जाएगा, सैटरडे, और यहाँ पर एक दिन आपको पीछे का दिन देखने को मिल रहा है, यानी कि एक्चुअल डे से आपको क्या कर देना था, माइनस वन कर देना था। तो यहाँ पे भी हम निकाल लेंगे एक्चुअल डे, सेंचुरी के लिए कोड हो जाएगा जीरो, ईयर कितने कंप्लीट हुए तो ईयर कंप्लीट हो गए यहाँ पर तेरह, तेरह वर्षों में लीप ईयर्स की हम बात करें तो कितने पड़ेंगे तीन, मई का कोड कितना हो जाएगा एक हो जाएगा और तारीख हो गई सोलह। तेरह की हम बात करें तो इसको हम छः लिख सकते हैं, छः और एक हो, हो जाएगा सात कैंसिल, यहाँ पर हम इसको दो लिख सकते हैं तो तीन दो पाँच। दिन निकल करके आया फ्राइडे, और हमें पता है कि एक्चुअल डे से हमने क्या किया था, माइनस वन किया था, तो यहाँ भी एक्चुअल डे से माइनस वन करेंगे तो दिन मिल जाएगा हमें थर्सडे, यानी कि आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो दोनों ही तरीके यहाँ पर आपके पास है, जो आपको बेहतर लगता है वो आप तरीका यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। चलिए अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो आपको देखने को मिल रहा है यूपीएसआई 2021 में पूछा गया प्रश्न। यहाँ पर अगर मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला if May seven twenty first century की बात करी जा रही है और 21-20 में आपको बताना है कि 7 मई को यदि यहाँ पर क्या है आपका मंडे है तो 21-25 7 मई को आपका कौन सा दिन पड़ेगा। तो दोनों ही यहाँ पे हम अप्रोचेस की बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आसान वाले तरीके की। तो आसान वाले तरीके में आप गलतियां क्या करते हैं इसके ऊपर हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये दिया आपको 21 20, दिन दिया आपको 7 मई, क्लियर। अब हम जब बात करेंगे 21 21 की 7 मई को, इसी प्रकार हम बात करेंगे यहाँ पर 22 की 7 मई को, इसी प्रकार हम बात करेंगे 23 की 7 मई को, और इसी प्रकार हम बात करेंगे 24 और 25 की भी 7 मई को, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, अगर हम बात करें यहाँ पर हमें दिन देखने को मिल रहा है मंडे, तो आप लोग में से बहुत सारे बच्चे क्या गलती करेंगे कि ये लीप ईयर है तो यहाँ पर दिन हमें देखने को मिल जाएगा वेंसडे, जबकि ऐसा भी होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 29 फरवरी बीत चुकी है, 29 फरवरी बीत चुकी है, यानी कि एक ही दिन आपको आगे देखने को मिलेगा। इट मीन्स यहाँ पर आपको दिन देखने को मिल जाएगा क्या, ट्यूसडे। यहाँ पर दिन देखने को मिल जाएगा आपको वेंसडे, यहां पर दिन देखने को मिल जाएगा आपको थर्सडे, और यहां पर दिन देखने को मिल जाएगा आपको सैटरडे। क्यों? क्योंकि यहां पर आपकी 29 फरवरी भी पड़ेगी और इट मीन्स अगर हम 25 की बात करें तो 25 में आपको सेम डेट को दिन देखने को मिल जाएगा संडे। ये हो गया एक तरीका। क्लियर? अब हम बात करेंगे बेसिक तरीके की जो हम लोग अभी तक फॉलो करते आ रहे थे, जो अभी तक हम लोग क्या करते आ रहे थे, फॉलो करते आ रहे थे, उस बेसिक तरीके की हम बात करेंगे। इसको रखते हैं फिलहाल साइड में। क्लियर? तो बेसिक तरीके की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इक्कीस, 21वीं शताब्दी का जो कोड हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कितना, 5। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 20वीं शताब्दी के बाद फिर से हम 100 वाली साइकिल को कंसीडर करेंगे, तो यहाँ पर कोड हो जाएगा कितना, 5। ईयर कितने कंप्लीट हुए? ईयर कंप्लीट हुए 19। 19 वर्षों की यदि हम बात करें यहाँ पर पढ़ने वाले लीप ईयर्स की, तो 19 वर्षों में लीप ईयर आपके पढ़ेंगे कितने, 4। फिर हम बात करेंगे मई के कोड की, और आपका गिवन ईयर क्या है कि लीप ईयर है, तो मई का कोड हो जाएगा कितना, 2, और तारीख हो जाएगी कितनी, 7। सबको क्या कर देना, 7 से विभाजित कर देना, तो 19 में कितना बचेगा, 5, यानी कि 5 और 2 7 कैंसिल, 7 कैंसिल, 5 4 9 बचेगा यहाँ पर 2। 2 का मतलब क्या हो जाएगा, 2 का मतलब हो जाएगा ट्यूसडे, और गिवन डे है आपको मंडे, यानी कि आपको क्या कर देना है, माइनस वन कर देना है। क्या कर देना है, माइनस वन कर देना है, किसमें, इस वाले डेट के एक्चुअल डे में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक्चुअल डे निकल करके आ रहा है ट्यूसडे, माइनस वन करके आपको मंडे दिया गया है। यहाँ पर यदि हम एक्चुअल डे की बात करें, वास्तविक दिन की बात करें, तो बताओ सेंचुरी के लिए कोड क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे 5। वर्ष कितने कंप्लीट हुए तो आप कहेंगे 24, इसमें कितने लीप ईयर पड़ेंगे तो आप कहेंगे 6। बात करें अगर हम मई के कोड की, तो मई का कोड इस बार हो जाएगा 1, क्योंकि आपका गिवन ईयर क्या है दो हज़ार इक्कीस पच्चीस क्या आपका एक साधारण वर्ष है, तो मई का कोड हो गया 1 और तारीख हो गई 7। 7 कैंसिल, 6 के 7 कैंसिल, 24 का मतलब 3, 5 3 8, 8 का मतलब मंडे। हमें क्या करना था, माइनस वन करना था, तो माइनस वन करोगे तो मिल जाएगा क्या यहाँ पर संडे, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए। क्लियर? तो यहां से भी आप निकाले तो भी आपको संडे मिला, इस तरीके से निकाले तो भी आपको क्या मिला, संडे मिला। तरीके आपके पास दोनों हैं, जो आपको बेहतर लगता है उस तरीके को आप फॉलो कर सकते हैं, बशर्ते आपको ध्यान देना है कि 29 फरवरी यदि बीत चुकी होगी तो यहाँ पर आपका एक ही दिन आपको ऐड होता हुआ दिखाई देगा। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो पूछा है X sixteenth birthday is on ninth March which falls on Sunday of a leap year. यानी कि अगर हम बात करें ये अपना क्या कर रहा है, 16वां जन्मदिन मना रहा है, किस तारीख को मना रहा है, तो मना रहा है 9 मार्च को। किस तारीख को मना रहा है, तो 9 मार्च को, ठीक है, 9 मार्च को मना रहा है अपना क्या, 16वां जन्मदिन, और जो कि क्या है कि लीप ईयर है। तो लीप ईयर है मतलब यहाँ पर क्या है कि आपकी 29 फरवरी बीत चुकी है। जब हम बात करेंगे इसके बाद पड़ने वाले, मान लेते हैं अगर इसको हम 2016 मान लेते हैं, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है कि लीप ईयर है, ये 16 साल का हुआ, तो 2017 में सेम डेट को क्या हो जाएगा, 17 साल का, 18 को क्या हो जाएगा, 18 साल का, 19 को क्या हो जाएगा, 19 साल का, और 2020 को क्या हो जाएगा, 20 साल का हो जाएगा। तो पूछा क्या गया आपसे, ट्वेंटियथ बर्थडे वो अपना किस दिन मनाएगा? तो अगर हम बात करें 2016 में 29 फरवरी बीत चुकी है, यानी कि 17 में केवल और केवल हमें क्या करना है, एक दिन ऐड करना है। यदि यहाँ पे दिन संडे था तो यहाँ पर दिन हो जाएगा क्या, मंडे। 18 में क्या हो जाएगा दिन, ट्यूसडे। 19 में क्या हो जाएगा दिन, वेंसडे। लेकिन ध्यान दीजिए जब हम बात करेंगे 20 की तो यहाँ पर आपकी 29 फरवरी भी पड़ेगी। तो वेंसडे के बाद क्या पड़ेगा, थर्सडे और फ्राइडे, यानी कि यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, फ्राइडे। आपका आंसर क्या हो जाएगा, फ्राइडे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, अगेन यूपीएस यूपी पुलिस एसआई 2021, यानी कि आप देख सकते हैं कि आपके यूपीएसआई के ऑलमोस्ट हर एक शिफ्ट में कैलेंडर से एटलीस्ट एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर। बोला जा रहा है if ninth Jan two twenty sixty six is Monday, तो हमें क्या करना है, इफ लगा है तो हम यहाँ पे निकाल लेंगे एक्चुअल डेट। और डायरेक्ट की अगर हम बात करें तो डायरेक्ट भी आप निकाल सकते हैं। नाइन्थ जनवरी यानी कि सिक्सटी फाइव की बात करें तो यहाँ से आपको क्या देखने को मिलेगा, एक दिन आगे देखने को मिलेगा। यहाँ मंडे है तो यहाँ हो जाएगा संडे, यानी कि आंसर आप डायरेक्टली मार्क कर सकते थे ऑप्शन नंबर बी। डायरेक्ट अगर हम यहाँ पर डे निकालने के जाएंगे तो यहाँ पे मिलेगा हमें सेंचुरी के लिए कोड जीरो, ईयर कितने कंप्लीट हो गए सिक्सटी फाइव। यहाँ पर अगर हम बात करें सिक्सटी फाइव ईयर्स में पढ़ने वाले लीप ईयर्स की तो पढ़ेंगे आठ, आठ अठाई, सॉरी आठ नहीं, यहाँ पे पढ़ेंगे सोलह, सोलह चौको चौसठ। इसके बाद यदि मैं बात करूं यहाँ पे जनवरी के कोड की तो जनवरी का कोड जीरो, दिन हो गए कितने नौ। सबको क्या कर देना है, सेवन से काट, काट देना है, जो आपका बचेगा रिमाइंडर वही क्या हो जाएंगे आपके ऑड डेज। तो यहाँ पे बच जाएगा आपका दो, यहाँ पर बच जाएगा आपका दो और यहाँ पर बच जाएगा आपका दो। दिन हमें देखने को मिल रहा है छः, छः का मतलब क्या हो जाएगा सैटरडे, और यहाँ पे दिया है मंडे। ध्यान दीजिए दिन आ, निकल करके आ रहा है एक्चुअल डे सैटरडे और यहाँ पे दिया है मंडे, यानी कि क्या करना है हमें प्लस टू। किया कैसे हमने यहाँ पर निकाला सेंचुरी के लिए कोड जीरो, ईयर कितने कंप्लीट हुए सिक्सटी फाइव, इनमें लीप ईयर कितने पड़ेंगे सोलह पड़ेंगे। फिर उसके बाद अगर हम बात करें जनवरी की तारीख की कितनी है नौ, जनवरी का कोड जीरो, ठीक है। अब यहाँ पर निकल कर क्या है दिन सैटरडे और यहाँ पर गिवन है मंडे, तो यहाँ पर भी हम निकालेंगे एक्चुअल डे। एक्चुअल डे की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सेंचुरी के लिए कोड जीरो, ईयर कितने कंप्लीट हो गए सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में आपके पड़ेंगे सोलह लीप ईयर। यहाँ पर अगर हम बात करें जनवरी के कोड की तो हो जाएगा नौ। करना क्या है, यहाँ पर बचेगा आपका एक, यहाँ पर आपका बचेगा दो, यहाँ पर आपका बचेगा दो। दिन निकल कर क्या आ रहा है फ्राइडे, फ्राइडे में क्या करोगे प्लस टू, आंसर क्या आ जाएगा संडे। यानी कि दोनों ही तरीके आपके पास है। अब आप जिस तरीके से जो तरीका आपको बेहतर लगता है, बशर्ते मैंने कहा कि अगर यहाँ पर क्या हुआ है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फेब बीत चुकी है तो अगले साल में आपका जो दिन होगा वो केवल और केवल एक दिन ऐड होगा। तो इस बात को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है।
चलिए एक और प्रश्न यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ if twenty fifth March twenty one twenty one is Tuesday, तो यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर सेंचुरी के कोड की, तो सेंचुरी का कोड हो जाएगा आपका कितना, सेंचुरी का कोड हो जाएगा फाइव। लेकिन आप देखेंगे तो यहाँ पर एक ही साल का अंतर है, तो डायरेक्ट आप प्रश्न को बना सकते हैं क्योंकि डेट सेम है, मंथ सेम है, केवल और केवल एक साल का फर्क है। यानी कि यहाँ पर आपका क्या हो चुका है, फरवरी उनतीस फरवरी बीत चुकी है। यानी कि अगर हम बात करें, जब हम बात करेंगे इक्कीस की, तो केवल और केवल एक दिन ऐड होकर के आया होगा। यानी कि अगर हम यहाँ पे आंसर की बात करें तो आंसर निकल करके आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कैसे आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर उनतीस फरवरी बीत चुकी है, तो यहाँ पर जो दिन रहा होगा इसके अगले वर्ष में आपको केवल और केवल एक दिन ऐड होकर के मिलेगा सेम डेट को। क्लियर, जो कि यहाँ पे ट्यूसडे के रूप में आपको देखने को मिल रहा है। इट मीन्स अगर हम इक्कीस बीस की बात करें तो यहाँ पे दिन आपको देखने को मिल जाएगा मंडे। तो दोनों ही तरीके से हम लोग यहाँ पे प्रश्नों को बनाते आ रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसको आप दूसरे तरीके से वेरीफाई कर सकते हैं। क्लियर, बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं यहाँ पर प्रश्न की बात करूं, आपको डेट दी गई है और डेट को दिन दिया गया है मंडे, और यहाँ पर आपको एक दूसरी डेट दी गई है, तो आपसे पूछा है कि कौन सा दिन होगा। तो यानी कि इस अगर हम डेट की बात करें बारह नौ, यानी कि नौवें महीने की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर सितंबर के बारे में चर्चा की जा रही है, और यहाँ पर आपको जो ईयर दिया गया है वो दिया गया है नाइनटीन नाइनटी नाइन। तो नाइनटीन नाइनटी नाइन की यदि मैं बात करूं तो सेंचुरी के लिए कोड कितना हो जाएगा, सेंचुरी के लिए कोड हो जाएगा वन। क्लियर, सेंचुरी के लिए कोड हो जाएगा वन। यहां से निकाल लेंगे सोलह सौ के बाद सत्रह सौ, अट्ठारह सौ और उन्नीस सौ। क्लियर, ईयर कितने कंप्लीट हो गए हैं नाइनटी एट। क्लियर, अब हम बात करेंगे यहाँ पर किसकी, सितंबर के कोड की, और ईयर है आपका ऑर्डिनरी ईयर। तो सितंबर का कोड कितना हो जाएगा पांच, और तारीख कितनी हो जाएगी बारह। एक चीज जो हम लोग यहाँ पर मिस कर दिए वो क्या, इनमें पढ़ने वाले लीप ईयर्स, लीप ईयर्स आपके पड़ जाएंगे कितने चौबीस। तो अट्ठानवे आपका कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। चौबीस की हम बात करें तो यहाँ पर तीन बच जाएगा, बारह की हम बात करें तो यहाँ पर पांच बच जाएगा। पाँच और तीन आठ, आठ का मतलब एक, तो पाँच और दो सात, सात का मतलब जीरो, यानी कि दिन निकल करके आएगा संडे। और यहाँ पे आपको गिवन है मंडे, यानी कि हमें क्या करना है, इसमें प्लस वन कर देना है। क्लियर, अब हम बात करेंगे इस गिवन डेट की, तो जो यहाँ पर डेट निकल करके आएगी उसमें हमें क्या कर देना है, प्लस वन कर देना है। तो सेंचुरी के लिए कोड हो जाएगा जीरो, ईयर कितने कंप्लीट हुए टू, इसमें लीप ईयर कितने पड़ेंगे जीरो। हम बात करेंगे यहाँ पर सितंबर के कोड की, ईयर आपका ऑर्डिनरी है तो सितंबर का जो कोड है वो हो जाएगा आपका यहाँ पर पांच। अब इसके बाद यदि मैं बात करूं तारीख की, तो तारीख दी है बारह, बारह को हम लिख सकते हैं पांच, पांच और दो सात हो जाएगा कैंसिल, दिन निकल करके आएगा फ्राइडे। मैंने कहा जो दिन निकल करके आएगा उसमें क्या कर देना है, प्लस वन कर देना, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका सैटरडे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर, चलिए तो आई होप कि यहाँ पर कैलेंडर के अच्छे खासे आपकी प्रश्नों की प्रैक्टिस हो गई है और आप यहाँ पे कैलेंडर के प्रश्नों को आसानी से बना पाएंगे। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला if the fifth day of the month is three days earlier than Tuesday, Tuesday से तीन दिन पहले यानी कि मंडे, संडे और सैटरडे। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं पांच तारीख को क्या है, पांच तारीख को यदि क्या है सैटरडे है। पूछा है what day will it be on fifteenth, यानी कि पंद्रह तारीख को कौन सा दिन होगा। और यहाँ पर दिन के लिए आपको कोड भी गिवन है, यानी कि एक को मंडे बोल रहा है, दो को ट्यूसडे बोल रहा है एंड सो ऑन, जो कि हम लोग ऑलरेडी कोड को फॉलो करते आ रहे हैं। तो पांच को सैटरडे है, इट मीन्स पांच के बाद अगर हम सात जोड़ें तो बारह को भी सैटरडे पड़ेगा, और बारह को सैटरडे पड़ेगा तो तेरह को संडे, चौदह को मंडे और पंद्रह को ट्यूसडे, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम ट्यूसडे के लिए कोड क्या लिख रहे हैं, टू लिख रहे हैं। क्लियर है? चलिए इसको मैं करता हूं रिमूव। रिपीटिशन ऑफ ईयर पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो यहां से आप रिपीटिशन ऑफ ईयर को भी समझते हुए चलेंगे। रिपीटिशन ऑफ ईयर की यदि मैं बात करूं तो बोला है when will the nineteen ninety calendar be repeated after nineteen ninety, यानी कि जब हम रिपीटिशन ऑफ मंथ की बात करते हैं तो मैंने आपको बताया कैसे आप रिपीटिशन ऑफ मंथ पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि जिनका कोड क्या है समान है उन महीनों का कैलेंडर भी समान होगा। आप इसको गूगल करके देख सकते हैं। यानी कि अगर मैं बात करूं किसी भी ईयर में, अगर आप देखेंगे, ध्यान दीजिए मैं ऑर्डिनरी ईयर की बात कर रहा हूं, लीप ईयर के लिए आप प्लस वन करके यहां पर देख लेंगे। ऑर्डिनरी ईयर में अगर हम देखेंगे जनवरी का कैलेंडर तो जनवरी और अक्टूबर का कैलेंडर क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। फरवरी और मार्च का कैलेंडर सेम हो जाएगा, फरवरी और नवंबर का कैलेंडर सेम हो जाएगा, मार्च और नवंबर का कैलेंडर सेम हो जाएगा। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो अप्रैल और जुलाई का कैलेंडर और सितंबर और दिसंबर का कैलेंडर आपको सेम देखने का मिलेगा। तो कैलेंडर सेम होने का मतलब क्या है कि जिस तारीख को किसी पर्टिकुलर मंथ में जो दिन पड़ेगा उसी तारीख को अगले पर्टिकुलर मंथ में जिसका कैलेंडर सेम है वहां पे भी आपको सेम डे देखने को मिलेगा। ये हो गई बात किसकी, रिपीटिशन ऑफ मंथ की। लेकिन जब हम रिपीटिशन ऑफ ईयर की चर्चा करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है कि पूरे के पूरे वर्ष का ही कैलेंडर आपको सेम देखने को मिलता है, यानी कि किसी भी महीने की कोई भी तारीख देखिए आपको क्या मिलेगा, सेम डे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो जब हम रिपीटिशन ऑफ ईयर की बात करते हैं तो ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोग चर्चा करते हैं किसकी, लीप ईयर प्लस वन की, लीप ईयर प्लस टू की, लीप ईयर प्लस थ्री की, और बात करेंगे हम लोग लीप ईयर की। क्लियर? तो जो लीप वर्ष का कैलेंडर होगा वो आपका 28 वर्षों बाद रिपीट करेगा, लीप ईयर प्लस थ्री का कैलेंडर 11 वर्षों बाद रिपीट करेगा, लीप ईयर प्लस टू का कैलेंडर 11 वर्षों बाद, और लीप ईयर प्लस वन का कैलेंडर आपका रिपीट करेगा छह सालों बाद। यानी कि अगर हम बात करें वर्ष 2000, यहाँ पे अगर हम बात करें 1990 की, तो 1990 क्या है, इससे पहले आपका अट्ठासी पड़ा होगा लीप ईयर, तो लीप ईयर प्लस वन और लीप ईयर प्लस टू, यानी कि 1990 क्या आपका लीप ईयर प्लस टू है। और लीप ईयर प्लस टू का कैलेंडर आप देख पा रहे हैं कि 11 वर्षों बाद रिपीट करेगा, यानी कि 2001 का कैलेंडर और 1990 का कैलेंडर आपको क्या देखने को मिलेगा, सेम देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि क्या है, ये लीप ईयर प्लस टू है।
इसी प्रकार अगर हम 91 के कैलेंडर की बात करें तो 2002 में रिपीट करेगा। इसी प्रकार अगर हम 92 के कैलेंडर की बात करें तो ये 28 सालों बाद रिपीट करेगा, यानी कि सीधे सीधे जाकर के 2020 में क्या करेगा, आपका रिपीट करेगा। क्लियर? तो ये हो गई बात किसकी, रिपीटिशन ऑफ ईयर की। Next question, repetition of month पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो मुझे नहीं लगता कि इसका उत्तर मुझे देने की आवश्यकता है। आप ही लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। फटाफट से सभी लोग आंसर निकालिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि कितने लोगों का आंसर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही सही आया है। पूछा है which two months in a year have same calendar, ठीक है, और यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है कि ईयर आपका क्या है, ऑर्डिनरी ईयर है या लीप ईयर है। तो एक और बात यहाँ पे ध्यान से समझ लो, अगर हम फरवरी के बाद की बात करें, मार्च के बाद की बात करें, तो चाहे लीप ईयर हो चाहे ऑर्डिनरी ईयर हो, सबका क्या होगा, सेम कॉन्सेप्ट आपको फॉलो करना है। यानी कि मार्च का कैलेंडर, नवंबर का कैलेंडर ऑर्डिनरी ईयर में भी समान है, तो आपका लीप ईयर में भी क्या देखने को मिलेगा, आपको समान ही देखने को मिलेगा। इसमें कोई भी आपके चेंजेस नहीं होंगे, चेंजेस होंगे केवल जनवरी और फरवरी के लिए। क्लियर है? अब अगर हम बात करें यहाँ पे अप्रैल और नवंबर, अप्रैल और नवंबर की बात करें तो यहाँ पर आपको कैलेंडर सेम देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अप्रैल के लिए कोड है छह और नवंबर के लिए कोड आप देख सकते हैं यहाँ पर है तीन। क्लियर? जून और अक्टूबर की अगर हम बात करें तो जून के लिए यहाँ पर कोड है चार और अक्टूबर के लिए कोड है जीरो, यानी कि इनका कैलेंडर भी सेम नहीं बनेगा। अप्रैल और जुलाई की अगर हम बात करें तो अप्रैल का कोड है छह और जुलाई का कोड है छह, यानी कि इनका कैलेंडर क्या हो जाएगा आपका सेम हो जाएगा, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो रिपीटिशन ऑफ मंथ पर बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा तो आप इस प्रकार से यहाँ पर आसानी से बना सकते हैं। क्लियर? चलिए अब हम लोग बात करेंगे काउंटिंग ऑफ फिगर्स पर बेस्ड कुछ बेसिक से पूछे जाने वाले प्रश्नों की और कॉन्सेप्ट्स की। चलिए, तो जब आपको इस प्रकार की कोई आकृति दी गई होती है तो यहाँ पर हम त्रिभुजों की संख्या कैसे निकाल सकते हैं, तो फिलहाल हम यहाँ पर केवल और केवल ट्रिक्स की चर्चा करेंगे। तो हमें क्या करना होता है, इस प्रकार से वन टू थ्री फोर लिख लेना होता है और सबको ऐड कर लेना होता है, यानी कि यहाँ पर अगर हम त्रिभुजों की संख्या की बात करें तो कितनी हो जाएगी, दस। क्लियर? करना क्या था, इस प्रकार से जितने भागों में विभाजित है सबको लिख करके ऐड कर लेना था। बात करेंगे अगले प्रश्न की। आकृति आपको उसी प्रकार की देखने को मिल रही है, यानी कि इस प्रकार की आकृति को जब हमने क्या किया, जितने भागों में विभाजित था हमने लिखा, यानी कि वन वन टू थ्री। अब इसको हम जितने भागों में बांटते जाएंगे, फिर से हमने बांटा तो यहाँ पे फिर से वन टू थ्री बनेगा, फिर से बांटा तो फिर से वन टू थ्री बनेगा, यानी कि जितनी बार इसको हमने बांटा है उससे हमें क्या कर देना था, मल्टीप्लाई कर देना था। यानी कि अगर हम बात करें, जब तक ये वाली लाइन हमने नहीं खींची थी तो यहाँ पर त्रिभुज बन रहे थे कितने, छः। क्लियर? अब हमने इसको जब दो भागों में बांटा तो इंटू टू कर देंगे, यानी कि बारह, तीन भागों में बांटा तो इंटू थ्री कर देंगे, यानी कि कितने, अट्ठारह। इस प्रकार से हम यहाँ पर आसानी से निकाल सकते हैं। पूछा गया यहाँ पर त्रिभुजों की संख्या, तो एक प्लस दो की अगर हम बात करें तो हो जाएगा कितना, तीन, और कितने भागों में बांटा है, एक दो तीन, यानी कि इंटू थ्री कर देंगे तो यानी कि त्रिभुजों की संख्या कितनी आ जाएगी, नौ आ जाएगी। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन की।
जब इस प्रकार से आपको प्रश्न देखने को मिले तो ध्यान दीजिए, जब क्या हो किन्हीं दो कॉर्नर्स के माध्यम से इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया जाए। यहाँ से हमने क्या किया, इसको तीन भागों में बांटा और यहाँ से भी हमने इसको क्या किया, तीन भागों में बांटा। तो आपको क्या कर लेना होता है, जितने भागों में बांटा गया हो उसका क्यूब कर देना होता है। बांटा कितने भागों में गया है, तीन, यानी कि यहाँ पे हमको क्या कर देना है, तीन का क्यूब कर देना है। आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर निकल करके आ जाएगा इतना ट्वेंटी सेवन। ज्यादा आपको दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं, आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। बात करेंगे यहाँ पर अगले पूछे गए प्रश्न की। यहां पर यदि मैं त्रिभुजों की संख्या की बात करूं तो देखो इसका निर्माण कैसे हुआ है, निर्माण पर आपको विशेष ध्यान देना है। ये हो गया एक त्रिभुज, ये हो गया आपका दो त्रिभुज, इसके बाद एक दो तीन चार पाँच छह, यानी कि त्रिभुजों की अगर हम कुल संख्या की बात करें तो छह तो ये आपके छोटे वाले बन रहे हैं और दो त्रिभुज यहाँ पर बड़े वाले, यानी कि त्रिभुजों की कुल संख्या की हम बात करें तो कितने हो जाएंगे, आठ। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। जब हम क्या करेंगे, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल का निर्माण करते हैं। जब हम ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल का निर्माण करते हैं इस प्रकार से, तो एक ट्रायंगल का जब हम निर्माण करेंगे तो ये अपने साथ साथ तीन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण करेगा, एक दो और तीन, और एक ये स्वयं हो जाएगा। यानी कि इस प्रकार ट्रायंगल के अंदर जितने ट्रायंगल होंगे हमें क्या करते जाना है, वन प्लस फोर का कॉन्सेप्ट हमें फॉलो करना है। तो वन हो गया बड़े वाले ट्रायंगल के लिए, इसके अंदर जब हमने ट्रायंगल खींचा तो इसने बनाया चार त्रिभुज, जब इसके अंदर एक और ट्रायंगल खींचा तो इसने भी बनाया चार त्रिभुज, और जब एक और ट्रायंगल बनाया तो उसने भी बनाया चार त्रिभुज, यानी कि त्रिभुजों की कुल संख्या की यदि मैं बात करूं तो कितने हो जाएंगे यहाँ पर तेरह, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। राजस्थान पुलिस एसआई की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। जब हम क्या करते हैं, किसी एक स्क्वायर को डायगोनल्स के माध्यम से इस प्रकार से विभाजित करते हैं। ध्यान दीजिए, डायगोनल्स आपके क्या होनी चाहिए, कॉर्नर्स को टच करने चाहिए, यानी कि डायगोनल लाइंस दो के दो के दोनों यहाँ पर प्रॉपर बनी हुई होनी चाहिए। इसके बाद आप जितनी भी लाइनें खींचिए तो ये जितने भागों में विभाजित होगा उसके डबल क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे। तो यहाँ पर अगर इसको हम चार भागों में विभाजित करेंगे तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे आठ। इसको जब हम यहाँ पर छह भागों में विभाजित करेंगे तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे कितने, बारह। जब इसको हम क्या करेंगे यहाँ पर आठ भागों में विभाजित कर देंगे तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे कितने, सोलह। ठीक है, तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं one two three four five six seven और एट, ये आठ भागों में विभाजित है तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो जाएंगे, सोलह, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की मुझे नहीं लगता कि आपको बताने की आवश्यकता है, फटाफट से सभी लोग कमेंट में आंसर करके बताएंगे यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या कितनी है। त्रिभुजों की संख्या कितनी सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। वन टू थ्री फोर, यहाँ पर कितना मिल जाएगा हमें टेन। कितने भागों में बांटा है हमने, तो एक दो तीन चार, इंटू क्या कर देना था, फोर कर देना था। आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो जब आपको इस प्रकार से प्रश्न देखने को मिलता है तो हमें फटाफट से यहाँ पे क्या देख लेना होता है कि बेस पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं। बेस पर नंबर ऑफ ट्रायंगल्स की संख्या की यदि मैं बात करूं तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं चार। करना क्या होता है, हमें इस प्रकार से लिख लेना होता है, एक दो तीन चार। एक के सामने में एक, एक प्लस दो करोगे तो कितना हो जाएगा तीन, तीन प्लस तीन करोगे तो हो जाएगा छः, छः प्लस चार करोगे तो हो जाएगा दस। सबको जोड़ लो, कितना निकल करके आ गया बीस। अब लास्ट वाले को कंसीडर नहीं करना है और अल्टरनेट कंसीडर करते चले जाना है। तो कंसीडर किसको किसको करना है, छह प्लस एक यानी कि सात, और जोड़ दोगे तो आंसर आ जाएगा कितना ट्वेंटी सेवन। अब मान लेते हैं बेस पर यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या होती कितनी सात पांच, तो हम क्या करते हैं इस प्रकार से लिखते हैं एक दो तीन चार पांच, एक के सामने में एक प्लस दो करोगे तो तीन, प्लस तीन करोगे तो छः, प्लस चार करोगे तो दस, प्लस पाँच करोगे तो पंद्रह। सबको जोड़ लेगो यहाँ पे मिल जाएगा थर्टी फाइव। मैंने कहा लास्ट वाले को कंसीडर नहीं करना और अल्टरनेट कंसीडर करते चले जाना है। तो किसको किसको कंसीडर करना है, दस को और तीन को, तो इसमें क्या करोगे तेरह जोड़ दोगे तो आंसर कितना निकल करके आ जाएगा फोर्टी एट। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो मैंने कहा इसकी यदि मैं चर्चा करूं तो यहां पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बन रहे हैं इसकी पहले हम चर्चा कर लेते हैं। तो मैंने कहा आकृति का निर्माण कैसे हुआ ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये आपको समझना जरूरी है। तो इस आकृति की यदि मैं बात करूं तो ध्यान दीजिए इसका निर्माण कैसे हुआ है। यहाँ पे जब हमने इसको दो डायगोनल्स के माध्यम से विभाजित कर दिया, अब आपको पता है जितने भागों में विभाजित होगा उतने यहाँ पे क्या मिलेंगे हमें त्रिभुज मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितने भागों में विभाजित है, तो ये आठ भागों में विभाजित है, यानी कि यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या कितनी मिल जाएगी हमें सोलह। अब सोलह के बाद जब हम इसको इस प्रकार से विभाजित कर रहे हैं, ध्यान दीजिए इसको इस प्रकार से विभाजित कर रहे हैं तो यहाँ पर तीन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण हो रहा है। यहाँ पर भी जब हमने विभाजित किया तो यहाँ पर भी तीन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण हुआ। इसी प्रकार यहाँ पर भी तीन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण हुआ और इसी प्रकार यहाँ पर भी एक और दो और एक, इन दोनों को मिलाकर के यानी कि तीन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण हुआ। यानी कि बारह त्रिभुजों का निर्माण तो ये हो गया। प्लस आप इस आकृति को अगर गौर से देखें, यानी कि इस बार मैं जिसको हरे कलर से क्या कर रहा हूँ हाईलाइट कर रहा हूँ, इस आकृति को यदि आप गौर से देखें तो यह आकृति भी डायगोनल्स के माध्यम से क्या है विभाजित है और आठ भागों में विभाजित है। क्लियर। तो यानी कि यहाँ पे भी हमें मिलेंगे कितने त्रिभुज, यहाँ पे भी मिल जाएंगे हमें सोलह त्रिभुज, यहाँ पे भी मिल जाएंगे हमें सोलह त्रिभुज, यानी कि सोलह सोलह बत्तीस और बारह चौवालीस त्रिभुज तो यहाँ तक हमें मिल गए। चौवालीस के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ से मिल जाएंगे हमें कितने, एक और दो और एक, इन दोनों को मिलाकर के कितने त्रिभुज, तीन त्रिभुज। तो चौवालीस और तीन की अगर हम बात करें तो कितने हो गए फोर्टी सेवन। अब ध्यान दीजिए एक त्रिभुज, चलो इसको कलर में चेंज कर देता हूँ। फोर्टी सेवन के बाद अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज ये हो जाएगा फोर्टी एट और एक त्रिभुज आपका ये हो जाएगा, कितना हो गया फोर्टी नाइन। यानी कि यहाँ पे अगर हम त्रिभुजों की कुल संख्या की बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फोर्टी नाइन। तो आकृति का निर्माण अगर आपको समझ में आ गया, बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर है, तो आप आसानी से प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की।
यहाँ पर हम बात करेंगे त्रिभुजों की संख्या की, तो वन फिगर ट्रायंगल की बात हम कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात। आप देख सकते हैं ये वन फिगर वाले यहाँ पे सेवन ट्रायंगल्स आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इसके बाद जब हम दो आकृतियों को मिलाकर के अगर बात करें तो देखिए एक इन दोनों को मिलाकर के त्रिभुज बनेगा, कितने हो गए एक। इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो इधर भी आपका बनेगा एक, इन दोनों को मिलाकर के कितने हो गए दो। क्लियर। तो अगर हम सात के बाद बात करें तो कितने बन गए, दो बन गए। आप ध्यान दीजिए इन दोनों को मिलाकर के एक बनेगा और इसी प्रकार अगर हम बात करें तो इन दोनों को मिलाकर के एक बनेगा। तो दो और दो कितने बन गए, चार, यानी कि हो गए कितने, ग्यारह। अब ध्यान दीजिए इन दोनों को मिलाकर के एक बनेगा और इसी प्रकार इन दोनों को मिलाकर के एक बनेगा। ग्यारह और दो कितने हो गए, तेरह। तेरह के बाद अगर हम बात करें तो इसको मिलाकर के एक बनेगा चौदह और इसी प्रकार इसको मिलाकर के एक बनेगा पंद्रह। इसी प्रकार अगर हम बात करें तो एक आपका ये वाला त्रिभुज हो जाएगा, कितने हो जाएंगे, सोलह। क्लियर। यानी कि त्रिभुजों की संख्या की हम बात करें तो कितने हो जाएंगे, सोलह। फिर से इसको समझ लीजिए फटाफट से कैसे निकाला हमने। यहाँ पर अगर हम बात करें वन फिगर ट्रायंगल की तो एक दो तीन चार पाँच छः, चार पाँच छः और सात, सात तो ये हो गए। अब टू फिगर ट्रायंगल्स की जब हम बात करते हैं तो देखो एक तो इन दोनों को मिला करके एक साइड से मैं गिनवा दे रहा हूँ, ठीक है, एक का मतलब दो यहाँ पर, ठीक है, एक ये हो गया, एक आपका ये हो जाएगा, तो दो दो कितने हो गए चार, एक आपका ये हो जाएगा तो चार दो कितने हो गए छः, सात छः कितने हो गए तेरह। इसी प्रकार जब हम बात करेंगे एक ये वाले की, यानी कि यहाँ से निकाला आपने सबसे पहले ये वाले का दो मिला करके, फिर ये वाले का दोनों को मिला करके, उसके बाद अगर हम बात करें तो एक ये वाले को मिला करके, तो यानी कि इसके बाद हमने निकाल लिया कितने, आठ, आठ सात हो गए पंद्रह, और एक आपका ये वाला, एक आपका ये वाला, यानी कि कितने हो गए सोलह। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। पंजाब एसआई 2017 में पूछा गया प्रश्न है, काफी आसान सा प्रश्न है। यहाँ पर आपको बताना है number of squares. Number of squares के लिए हम क्या करेंगे, जब number of rows and columns equal हो तो इस प्रकार से हमें लिख लेना है कितने नंबर ऑफ रोज हैं कितने नंबर ऑफ कॉलम्स हैं। सबसे बड़े वाले नंबर से स्टार्ट करना है, स्क्वायर करते हुए चले जाना है कहाँ तक, अप टू वन तक, और सबको जोड़ देना है। तो तीन का स्क्वायर नौ प्लस दो का स्क्वायर चार प्लस एक का स्क्वायर एक, यानी कि नौ चार तेरह प्लस एक की बात करें तो चौदह। ऑप्शन नंबर बी का हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे फटाफट से अगले प्रश्न की। जब आपके number of rows and number of columns equal ना हो तो, ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच, पाँच क्या है कॉलम है, एक दो तीन चार क्या है रोज है। तो मैंने कहा सबसे बड़े नंबर ऑफ रो को सबसे बड़े नंबर ऑफ कॉलम के साथ में मल्टीप्लाई कर दो, तो यानी कि हो जाएगा फोर इंटू फाइव। फिर उसके बाद सेकंड हाईएस्ट जो आपका नंबर ऑफ रो है उसको second highest number of column के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा फोर इंटू थ्री। फिर उसके बाद थर्ड वाले को इसी प्रकार, तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू थ्री, और इसके बाद अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका वन इंटू टू, यानी कि जब तक वन ना आ जाए तब तक आपको क्या करना है, इस प्रकार से मल्टीप्लाई करना है। तो ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा आपका बीस, ये हो जाएगा आपका बारह, ये हो जाएगा आपका छः। तो बीस और बारह बत्तीस, छियालीस दो चालीस, यानी कि आंसर की हम बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर? चलिए फटाफट से क्वेश्चन को बनाते चले जाना है। हर एक प्रश्न में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। यहाँ पे जब हम बात करेंगे एक स्क्वायर के अंदर इस प्रकार से हम दूसरे स्क्वायर का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो तो पहली बात तो यहाँ पर अगर हम स्क्वायर्स की संख्या पूछें तो आप देखेंगे कि number of rows and columns equal हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दो का स्क्वायर चार प्लस एक का स्क्वायर एक, यानी कि पांच स्क्वायर हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। लेकिन जैसे इसके अंदर हम एक स्क्वायर का निर्माण कर रहे हैं तो ये अपने साथ साथ क्या कर रहा है, चार अतिरिक्त स्क्वायर्स का निर्माण कर रहा है। यानी कि यहाँ पे हम जो कॉन्सेप्ट फॉलो करेंगे वो कौन सा फॉलो करेंगे, फाइव प्लस फाइव का। कौन सा कॉन्सेप्ट फॉलो करेंगे, फाइव प्लस फाइव का। तो यहाँ पर फाइव, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर फाइव, यानी कि फाइव फाइव फोर जा कितना हो गया, ट्वेंटी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्यों? क्योंकि जब बड़े वाले के अंदर हमने एक बनाया तो इसने बनाया पांच, इसी प्रकार एक और बनाया तो इसने ही बनाया पांच, और एक और बनाया तो इसने ही बनाया पांच, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी। क्लियर? बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ऐसे प्रश्नों में अमूमन अगर हम बात करें बच्चों की तो बच्चे गलतियां क्या करते हैं उसकी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर नंबर ऑफ अगर हम कॉलम्स की बात करें इस एरिया के लिए, अगर हम नंबर ऑफ कॉलम्स की बात करें तो कितने हैं, one two three four five six, और रोज की बात करें तो वन टू। इनका सम अगर हम यहाँ पर बात करें, मैंने कहा सबसे बड़े नंबर ऑफ रो को सबसे बड़े नंबर ऑफ कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर देना होता है, तो सिक्स इंटू टू इक्वल्स टू हो गया ट्वेल्व, और वन इंटू फाइव की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर आपको कितने देखने को मिल रहे हैं, सत्रह नंबर ऑफ स्क्वायर्स देखने को मिल रहे हैं। क्लियर? सत्रह नंबर ऑफ स्क्वायर्स देखने को मिल रहे हैं। इसी प्रकार जब हम यहाँ पर चर्चा करेंगे तो यहाँ पर भी हमें देखने को मिलेंगे कितने, सत्रह। यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे हमें सत्रह नंबर ऑफ स्क्वायर्स, यानी कि सत्रह का डबल अगर हम बात करें तो कितने हो गए, थर्टी फोर। लेकिन अब हम बात करें अगर कॉमन एरिया की तो कॉमन एरिया में हमें स्क्वायर्स मिल रहे थे कितने, पांच, जिनकी गणना हमने दो बार कर ली, यानी कि चौंतीस में से अगर हम पांच घटा देंगे, यानी कि यहाँ से अगर हम माइनस पांच कर देते हैं तो जो हमें आंसर मिल जाएगा, यहाँ से यदि हम क्या करते हैं माइनस पांच कर देते हैं तो जो आंसर मिल जाएगा वो हमें मिल जाएगा ट्वेंटी नाइन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? चलिए मूव ऑन करते हैं फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नंबर ऑफ स्क्वायर्स, मैंने कहा आकृति का निर्माण कैसे हो रहा है इस पर आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है। अगर आकृति के निर्माण को समझ गए तो आसानी से प्रश्नों को आप बना पाएंगे। चलिए देखते हैं। यहां पर यदि मैं बात करूं कितने नंबर ऑफ स्क्वायर्स है तो आप कहेंगे यहां पर स्क्वायर्स कितने हैं, पांच। ठीक है, चलिए इसके number of rows and columns को हम कर देते हैं equal. Number of rows and columns को हमने कर दिया इक्वल, तो यहाँ पर एक दो तीन चार, यहाँ पर एक दो तीन चार, यानी कि चार का स्क्वायर हो गया सोलह, तीन का स्क्वायर हो गया नौ पच्चीस, चार का स्क्वायर हो गया, दो का स्क्वायर हो गया आपका चार यानी कि उनतीस, और एक का स्क्वायर हो गया एक यानी कि तीस। तीस तो यहाँ पे मिल जाएंगे। अब तीस के बाद ध्यान दीजिए मैंने आपको क्या बताया था, जब भी हम एक इस प्रकार से क्या करते हैं, स्क्वायर का निर्माण करने के बाद निर्माण करते हैं, तो ये अपने साथ साथ चार अतिरिक्त स्क्वायर्स का निर्माण करता है। यानी कि इससे मिल जाएंगे हमें कितने, पांच, इससे मिल जाएंगे हमें कितने, पांच, इससे मिल जाएंगे हमें कितने, पांच, और इसी प्रकार इससे भी मिल जाएंगे हमें कितने, पांच। यानी कि तीस के बाद हमें बीस और जोड़ देना था। आंसर की यदि मैं बात करूं तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फिफ्टी। क्लियर? तो कुछ नया करने की जरूरत नहीं, जो हमने बेसिक कॉन्सेप्ट सीखे हैं उसी को हमें यहाँ पर अप्लीकेबल करने की आवश्यकता है और आसानी से हम आंसर निकाल पाएंगे। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स, जब आपसे नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स पूछ लेगा तो ध्यान दीजिए, जब हम बात करते हैं नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की तो उनमें नंबर ऑफ स्क्वायर्स को भी हम कंसीडर करते हैं। क्यों? क्योंकि every square can be considered as rectangle but every rectangle can not be considered as square. ठीक है, प्रत्येक स्क्वायर को हम रेक्टेंगल कंसीडर कर सकते हैं, यानी कि स्क्वायर जो है आपका एक स्पेशल केस ऑफ रेक्टेंगल होता है। तो रेक्टेंगल कैसे निकालेंगे, यहाँ पे number of rows and number of columns की हम जब बात करते हैं तो एक दो तीन चार जितने नंबर ऑफ रोज हैं उसको हम क्या करेंगे, लिख करके इस प्रकार से सम कर लेंगे। जितने नंबर ऑफ कॉलम्स है उसको हम इस प्रकार से लिख करके क्या कर लेंगे, सम कर लेंगे, और आपस में दोनों का क्या कर देना, हमें मल्टीप्लाई कर देना। यानी कि आंसर की हम बात करें ten into ten equals to hundred, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। कैसे किया, number of row, number of columns की बात करी, नंबर ऑफ रोज की बात करी, नंबर ऑफ रोज में इस प्रकार से नंबर लिख करके सबको ऐड कर लिया, नंबर ऑफ कॉलम्स में इस प्रकार से नंबर लिख करके सबको ऐड कर लिया, यहाँ पे मिल गया दस, यहाँ पे मिल गया दस, दस का गुणा दस में कर दिया, आ गया यहाँ पर सौ, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा सेवन हंड्रेड। क्लियर। लेकिन जब हम बात करेंगे ओनली रेक्टेंगल्स की, अगर यहाँ पर आपसे पूछ लिया जाता ओनली रेक्टेंगल्स, रेक्टेंगल तो है लेकिन स्क्वायर नहीं है, तो हमें पता है कि यहाँ पे अगर हम स्क्वायर्स की बात करेंगे तो स्क्वायर्स यहाँ पर मिल जाएंगे हमें कितने, थर्टी। तो हमें क्या कर देना है, टोटल में से थर्टी को माइनस कर देना होता है और उस केस में आपका जो आंसर आ जाता है वो आ जाता है आपका सेवेंटी, जब आपसे ओनली रेक्टेंगल्स की बात करी गई होती। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। ऐसे प्रश्नों में हमें क्या करना होता है, तो ध्यान दीजिए ऐसे प्रश्नों में भी आप क्या करते हैं, स्ट्रगल करते हैं। तो मैंने कहा आकृति के निर्माण पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। फिलहाल यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, ट्रिक की बात करेंगे। तो ट्रिक क्या है यहाँ पर समझिए, इस प्रकार की आकृति की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर हमें पता है कि जो नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स होंगे वो कितने होंगे। नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की जब हम बात करेंगे तो नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स एक प्लस दो यानी कि तीन, और एक प्लस दो यानी कि तीन, तीन तिरिक का नौ रेक्टेंगल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर। लेकिन जैसे ही हम एक लाइन इस प्रकार से खींचते हैं, जैसे ही हम एक लाइन इस प्रकार से खींचते हैं, तो अगर एक लाइन खींच रहे हैं तो इसमें प्लस टू करेंगे, यानी कि अपने साथ साथ क्या करेगा, तीन रेक्टेंगल्स का निर्माण करेगा। कैसे करेगा इसको भी आप देख सकते हैं यहाँ पर।
देखिए कैसे ये अपने साथ साथ तीन रेक्टेंगल्स का निर्माण करता है। अभी यहाँ पर अगर मैंने एक लाइन खींची तो बताओ एक ये नया रेक्टेंगल बना, एक ये नया रेक्टेंगल बना, और एक अगर हम बात करें तो बी और सी को मिला दें तो नया रेक्टेंगल बना, यानी कि तीन नए रेक्टेंगल्स का निर्माण करेगी एक लाइन। इसी प्रकार से यदि मैं यहाँ पर दूसरी लाइन खींच दूंगा तो ये अपने साथ साथ क्या करेगा, मतलब ये अपने लाइन खींचते ही चार रेक्टेंगल्स का निर्माण करेगा। तो जितनी लाइनें प्लस टू कर देना है, क्लियर। तो एक लाइन यहाँ पर तो ये बनाएगा तीन, एक लाइन यहाँ पर तो ये बनाएगा तीन, एक लाइन यहाँ पर तो ये बनाएगा तीन, और एक लाइन यहाँ पर तो ये बनाएगा तीन। यानी कि हमें क्या करना था, नौ में बारह ऐड कर देना था। आंसर की बात करें अगर हम, तीन चौक बारह, और अगर हम बात करें यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा आपका हो जाएगा ट्वेंटी वन। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बारह नौ इक्कीस, क्लियर। ऑप्शन में यहाँ पर एरर है, आंसर हो जाएगा आपका कितना, ट्वेंटी वन। यानी कि ये बनाएगा एक प्लस दो तीन, एक प्लस दो तीन, तीन तिरिक का कितना हो जाएगा नौ, और प्रत्येक लाइन अपने साथ साथ क्या करेगी, जैसे ही एक लाइन हमने खींचा तीन रेक्टेंगल्स का निर्माण करेगी, यानी कि तीन चौके कितना हो जाएगा बारह, और आंसर की हम बात करें तो बारह नौ इक्कीस, यानी कि यहाँ पर आपका क्या है, ये ऑप्शन में टाइपिंग एरर है, क्लियर। अगर इसी प्रकार हम यहाँ पर दो लाइनों की बात करते हैं, इसी प्रकार यहाँ पर मान लो प्रश्न ये है, चलो यहाँ पर दो लाइनें खींच दिया और यहाँ पर दो लाइनें खींच दिया, तो ध्यान दीजिए नौ तो पहले बनते, नौ के बाद पहली लाइन सब में है, यानी कि पहली लाइन के साथ साथ बनेगा कितना तीन, यानी कि तीन चौके हो गए बारह, और दूसरी लाइन के साथ बनेगा चार, तो दो लाइन केवल दो जगह आई है, तो बारह और आठ अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा बीस, प्लस नौ की हम बात करें तो कितना हो जाएगा उनतीस, क्लियर। इस प्रकार की आकृति अगर दी होती तो कितना बनता उनतीस, और मान लेते हैं यहां पर भी लाइन दे दी गई तो आठ और जोड़ दो कितना हो जाएगा थर्टी सेवन, क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, ज्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। एक दो तीन क्या हो गया यहाँ पर नंबर ऑफ कॉलम्स, और एक दो क्या हो गया नंबर ऑफ रोज, इन दोनों को ऐड किया तो आ गया तीन, इन सबको ऐड किया तो आ गया छह, छह इंटू तीन की अगर हम बात करें तो हो जाएगा कितना अट्ठारह। ज्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं थी, क्यों? क्योंकि इन सब लाइनों से यहाँ पर किसी अतिरिक्त रेक्टेंगल का निर्माण होता हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा है, क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ध्यान दीजिए, यहां पर सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर, यहां पर अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की तो एक दो तीन चार सबको ऐड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा दस, यानी कि यहां से मिल गया रेक्टेंगल दस। यहां से बात करें तो एक और दो कितने मिल गए तीन, यहां से बात करें तो एक और दो कितने मिल गए तीन। फिर यहां से अगर हम बात करें तो इन दोनों को मिला करके बन जाएगा कितना एक, और इन दोनों को मिला करके कितना बन जाएगा एक, क्लियर।
तो तीन और एक चार यहाँ से हो गए, चार यहाँ से हो गए आठ और दस यहाँ से हो गए अट्ठारह, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। कुछ भी अलग कुछ भी नया करने की जरूरत नहीं है। एक बार हमने सबको जोड़ दिया दस आ गया, यहाँ पे हमने दोनों को जोड़ दिया तीन आ गया, यहाँ पे दोनों को जोड़ दिया तीन आ गया। फिर इन दोनों को अगर हम बात करें जोड़ेंगे तो एक अतिरिक्त ट्रायंगल बनेगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो एक अतिरिक्त ट्रायंगल बनेगा, यानी कि नंबर सॉरी रेक्टेंगल बनेगा। नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की अगर हम बात करें तो कितना आ जाएगा यहाँ पर अट्ठारह। क्लियर। बात करते हैं अगले प्रश्न की, नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइन। जब हम नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस की बात करते हैं तो यहाँ पर हम वर्टिकल लाइंस को देखते हैं, यहाँ पर हम हॉरिजॉन्टल लाइंस को देखते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं स्लैंटिंग लाइंस को। यानी कि हम अगर बात करें ऊर्ध्वाधर रेखा को देखते हैं, क्षैतिज रेखा को देखते हैं और हम क्या देखते हैं, तिरछी रेखाओं को देखते हैं। तो यहाँ पर अगर हम ऊर्ध्वाधर रेखाओं की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच, क्षैतिज रेखाओं की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पाँच बारह, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप चुटकियों में विद इन सेकंड इसको हल कर सकते थे। ठीक है, बात करेंगे, अच्छा ये आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन था, तो आज के सेशन के लिए फिलहाल इतना ही। नेक्स्ट सेशन की यदि हम बात करें तो इसी प्रकार के अमेजिंग और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स विद कॉन्सेप्ट के साथ हम लोग यहाँ पर फिर से जुड़ेंगे। यानी कि आपको क्या करना है, पूरी तरीके से समर्पित हो जाना है। जितने भी दिन आपके पास बचे हैं, जितने भी आपके पास यहाँ पर अगर हम बात करें लेक्चर्स आपको डिलीवर कराए जा रहे हैं, जो भी आपके पास स्टडी मटेरियल यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराए जाने हैं, पूरे जी जान से आपको लगना है, हर एक प्रश्न को आपको बनाना है, हर एक कॉन्सेप्ट को आपको समझते हुए चलना है और अपनी जीत, अपना लक्ष्य आपको सुनिश्चित करना है, यानी कि आपको सिलेक्शन लेना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thank you.